G20 में भारत ने दुनिया के सामने ऐसी मिसाल पेश की है कि पड़ोसी मुल्क चीन भी उसकी तारीफ किए बगैर न रह सका। चीन ने सोमवार को एक बयान में कहा कि G20 में भारत के घोषणा पत्र ने एक सकारात्मक संकेत भेजा है। चीन का कहना है कि प्रभावशाली देश वैश्विक चुनौतियों से निपटने और आर्थिक सुधार के लिए हाथ मिला रहे हैं। भारत ने शनिवार को G20 के पहले दिन बड़ी कूटनीतिक जीत हासिल की, जब उसकी अध्यक्षता में आयोजित G20 शिखर सम्मेलन में रूस यूक्रेन युद्ध पर प्रमुख मतभेदों को दूर करते हुए एक सर्वसम्मत घोषणा को अपनाया गया। भारत के घोषणा पत्र की रूस भी तारीफ कर चुका है। हालांकि ये और बात है कि शिखर सम्मेलन के लिए शी जिनपिंग और व्लादिमीर पुतिन दोनों ने भारत आने से परहेज किया था। G20 शिखर सम्मेलन के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वैश्विक विश्वास की कमी को समाप्त करने की अपील की। रूस के बाद चीन ने भी शिखर सम्मेलन में भारत के घोषणा पत्र की तारीफ की है। चीनी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता माओ निंग ने एक मीडिया ब्रीफिंग में एक सवाल के जवाब में कहा कि G20 शिखर सम्मेलन द्वारा जारी घोषणा से पता चलता है कि चीन का प्रस्ताव एक अच्छा संकेत है। उनसे सवाल पूछा गया था कि बीजिंग रविवार को संपन्न G20 शिखर सम्मेलन के नतीजे को कैसे देखता है। गौरतलब है कि चीनी प्रधानमंत्री ली कियांग ने राष्ट्रपति शी जिनपिंग के स्थान पर शिखर सम्मेलन में हिस्सा लिया था। Bureau report, ST News.